क्वेश्चन दिया है, यदि एक व्यक्ति पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो उसकी गाड़ी सात मिनट पहले छूट जाती है। यदि वह छः किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो अब गाड़ी के आगमन समय से पाँच मिनट पहले स्टेशन पहुंच जाता है। स्टेशन पहुंचने के लिए उसने कितनी दूरी तय की? मान लेंगे स्टेशन तक की दूरी डी है। इस दूरी को जब वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है तब उसकी गाड़ी सात मिनट पहले छूट जाती है। Distance है डी और चाल है उसकी पाँच किलोमीटर प्रति घंटा और सात मिनट पहले उसकी गाड़ी छूट जाती है। अगर वो सात मिनट पहले आ जाता तो उसकी गाड़ी नहीं छूटती, तो सात मिनट को इसमें ऐड कर देंगे, प्लस सात मिनट दिया है तो साठ से भाग दे देंगे। ये हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। यदि वह छः किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो अब गाड़ी के आगमन समय से पाँच मिनट पहले स्टेशन पहुंच जाता है। दूरी है डी और चाल है छः किलोमीटर प्रति घंटा, तब वो पाँच मिनट पहले स्टेशन पहुंच जाता है, पाँच मिनट जल्दी पहुंच जाता है, तो पाँच मिनट को इसमें से घटा देंगे। पाँच मिनट दिया है तो साठ से भाग दे देंगे। ये हो जाएगी सेकेंड इक्वेशन। दोनों इक्वेशन को कंपेयर करा लेंगे। D upon five plus seven upon sixty equal D upon six minus five upon sixty. D upon five minus D upon six equal हो जाएगा minus five upon sixty minus seven upon sixty. LCM इसका आ जाएगा थर्टी, ये हो जाएगा six D minus five D equal twelve upon sixty. D upon thirty equal हो जाएगा वन अपॉन फाइव, फाइव से डिवाइड कर देंगे थर्टी को सिक्स, तो डी इक्वल आ जाएगा सिक्स किलोमीटर। तो स्टेशन पहुंचने के लिए उसने छः किलोमीटर की दूरी तय की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।